आदरनिय अद्दिक जी अखबारों में एक खबर आई थी जिसके तरफ जान नहीं गया होगा। आदरनिय अद्दिक जी उसी समय अखबारों में खबर आई थी किज़गा। क्योंकि लोग टीवी में चमकने की कोशिश में लगे थे। लेकिन उसी समय स्रीनगर के अंदर दसकों बाग फियेटर हाउस फूल चल रहे थे। और अलगावबादी दूर दूर तक नजर नहीं आते थे। अभी अभी देश ने देखा थे। आदर ने देख जी। अभी हमारे साथी आखरी हमारे मानने सदर से नौर्थीज के लिए कह रहे थे। मैं कहूंगा जरा एक बार नौर्थीज हो आईए। आपके जमाने का नौर्थीज और आज की जमाने का नौर्थी दिखिए है। आज उनी चोड़े हाईवे हैं। रेल की सुख्स विदावाली सफर है। आप आराम से हुआई जहाद से जा सकते हैं। 39 के हर कोने में आज बड़ी और मैं गर्व के साथ कहता हूँ आज आदी का 75 साल बना रहे हैं तब मैं गर्व से कहता हूँ नव साल में करीब करीब 757,500 जो हथियार की रास्ते पर चल पड़े थे ऐसे लोगों ने सरंडर किया और अलगाववादी प्रवुक्ति छोड़ करके मुख्य धारा में आने का काम किया है आदनियत देख जी आज त्रिपुरा में लाखों परिवारों को पक्का घर मिला है उसकी खुशी मैं मुझे सरीख होने का अउसर थे जब मैंने त्रिपुरा में हीरा योजना की बात कही तरह मैंने कहाता हाइवे आईवे रेलवे और एर्वे फिरा ये हीरा का आज सभलता पुर्वक्त त्रिपुरा की धर्ती पर मजबुती ने जरा रही है त्रिपुरा तेज गती से आज भारती विकास जात्रा का भागीदार बना है आदरिय अद्यक जी मैं जानता हूं सच सुनने के लिए भी बहुत सामथ लगता है आदरिय अद्यक जी जूठे गंदे आरोपों को सुनने के लिए भी बहुत बड़ा धैरिय लगता है और मैं सबका अभिनंदन करता हूं जिनोंने धैरिय के साथ गंदी से गंदी बाते ताकत दिखाई है कि अभिनंदन के अधिकारी है लेकिन जो सत्थ सुनने का सामर पर ने रखते हैं वो कितनी निराशा की गरत में डूप चुके होगे इसका देश अजबूत देख रहा है मानिय देगी राजनीतिक मानिय देगी राजनीतिक बदवेद हो सकते हैं विचार धारों में बदवेद हो सकते हैं लेकिन ये देश अज़रामर है आओ हम चल पड़े 2047 आज़ादी के सो साल मनाएंगे एक विच्छी दभारत बना के रहेंगे एक सपने लेकर के चले एक संजलत लेकर के चले पुरे सामरते के साथ चले और जो लोग बार बार गांधी के नाम पर रोटी किरताएं उनको मैं चेहना चाहता हूँ एक बार गांधी को पढ़ ले एक बार महत्मा गांधी को पढ़े महत्मा गांधी ने कहा था अगर आप करता में को पालन करोगे तो दूसरे के दिकार जी के रक्षाउत में नहींत है आज करते हैं और अजुकार के बीच में भी लड़ाई देख रहे हैं ऐसी ऐसी ना समझी शायद देशने पहली बार देखी होगी और इसलिए मानिय जगी मैं फिर एक बार आज़र ये राजपती जी को अभिनंदन करता हूं राजपती जी का धन्यवाद करता हूं और बेस आज यहां से एक नए उमंग नए विश्वाद नए संक्यल्प के साज कल पुड़ाएं बहुत बहुत धन्यवाद